हाई फ्रेंड्स तोड़े आइम गोईंट्ट शो हाउ टू मेक राउंड़ेट फ्रेम आज मैं दिखाऊंगा कैसे एक उपर वाला जो टॉप है ओ राउंड और नीचे वाला कॉर्णर जैसा कुछ फ्रेम हम कैसे बनाते हैं आठ कैम में पहले हम क्या करेंगे क्लिएट न्यू मोडेल देन सपोर्ज वीड्थ 24 इंचेस और हाईट 60 इंचेस वी सिलेक्ट फर्स्ट इूनिट इन इंचेस नाउ वी कॉन्वर्ट इट इन एमेम अभी इसको हम मिलिमीटर में कॉन्वर्ट कर लेंगे फिर ओक्लिए फिर 2D वीव को हम फूल स्क्रीन कर लेंगे now first I shall draw one square like this create close now press f9 okay now see the width here with these copy this value now draw one circle and paste here the value okay now select these both line दोनों लाइन को हम सिलेक कर लेंगे फिर इधर जाके top alignment करेंगे और इसको हम center alignment कर लेंगे अभी हम क्या करेंगे देख लीजी इधर ऐसे रखेंगे और यह note पोैंट पर सिप्रेश करेंगे किधर इस्पोैंट पर सिप्रेश करेंगे अ कि अभी इसको अधे चरोश कर देंगे फिर दोनों को एक साथ सिलेक करके right click करके join फिर close अभी इसको select करके F9 तो ये rounded वाला एक frame हमारा बन गया अभी ये border पे हम check कर लेंगे ये सब जगा को छीख है तो इस तरह से हम ऐसा frame बना सकते हैं सपोज इसको ये जगा पे थोड़ा ऐसा design बनाना है तो हम क्या करेंगे control प्रेस देन एगेन इधार left click then right click select this then press F9 तो ये जगा से हमारा modification होगा तो इधार ऐसे रख देंगे फिर click अभी ये जगा पे ऐसे click कर देंगे और ये दोनों को हम join कर देंगे और इधार ये position से ये position से ये position तक पैसे तक देंगे फिर ये दोनों को select करके join पहले ये वाला select करके फिर join अभी ये वाला point को हम express करते हैं करके देंगे एंब में एंब एंब और काश्त। फिर ये note editor select करके इधर ये point को C इसको भी C press करके हम delete कर देंगे और ये वाला जगा को हम ऐसे cut करके delete कर देंगे फिर ये दोनों को join फिर इसको mirror कर देंगे ये वाला select करके C press करके line select फिर इधर जाके about line कर देंगे बस ये दोनों को join close तो इस तरह से हम rounded frame या complex वाला frame बना सकते हैं Thank you friends, best of luck